नमस्कार दोस्तों, Organic Haryali Nursery के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मैं आपका दोस्त अशोक कुमार और आज हमारे पास प्रगतिशील किसान है, वो आए हैं जिन्होंने एक साल पहले चंदन की प्लांटेशन की थी और आज उनसे पूछेंगे उनके चंदन कैसा और उनके फील्ड की भी हमने वीडियो मंगवाई है, वो भी आपको आगे देखने को मिलेगी। तो सबसे पहले तो आपका परिचय करवा देते हैं जी, आप बताइए अपना गांव क्या है और कहाँ कौन सी जगह से आप आए हो,
मैं पंकज कुमार जलिंद्रा, गांव रघुनाथगढ़, सीकर और राजस्थान से रहने वाला एक छोटा सा किसान हूँ, जिसने 12 महीने पहले चंदन की खेती की थी।
कितने पौधे लगाए थे आपने?
मैंने 300 पौधे लगाए थे।
300 पौधे लगाए थे। तो 300 पौधे लगाए थे। अभी जो आप मैंने आपसे वीडियो मंगवाई है वो जो किसान भाई देख रहे हो, ये वीडियो इनके खेत की है, फार्म हाउस की है। तो आपने कितनी देख रेख की है और पौधे की कंडीशन देख के आपको जो किसान देख रहे हैं उनको पता ही चल रहा है कि कैसी इनकी खेत में जो एक साल में पौधा हो तैयार हो चुका है। तो आपने कितनी मेहनत की इस पर?
मैंने जैसे रोज़ दो घंटे उस खेत के ऊपर मेहनत करके आता हूँ।
हर रोज़ दो ही घंटे देते, सिंगल बंदा दो घंटे।
रोज़ के दो रोज़ के दो घंटे, सिंगल बंदा दो घंटे रोज़ के। और मेरे पौधों की कंडीशन ये है कि जितनी होनी चाहिए उनसे डबल, मतलब सेवेंटी परसेंट पौधे इतने हैं कि जो हाइट ले रखी है वो पाँच फीट साढ़े पाँच फीट की है, और थर्टी परसेंट पौधे रह गए जो तीन से चार फीट के बीच के अंदर है।
जी जी। और मोर्टेलिटी कितनी है, यानी पौधे टोटल आपने 300 पौधे लगाए,
तीन सौ पौधे लगाए, उसमें से मेरे लगभग लगभग पूरे दो सौ सत्तर पेड़ अभी तक जीवित है।
यानी कि 10% मोर्टेलिटी है, 30 पौधे ही आपके मरे हैं।
दस परसेंट, तीस पौधे मरे हैं।
तो वो तो मैं देखो पहले भी ये भाई जो आपके सामने है लाइव भी बता रहा है, और मैं भी मेरी जितनी वीडियो देखोगे तो उसमें सभी में बताता हूँ कि 10% मोर्टेलिटी है वो आती ही आती है। अगर आप अच्छे से देख रेख करोगे तो 5% पे रह सकता है, अगर आप लूज हो जाते हो तो 10% से वो बढ़ भी सकती है। ये तो देख रेख करने पे 10% आती है, अगर देख रेख नहीं करोगे तो 20 30 40 50% का कोई रेशो नहीं होता कि कितनी मोर्टेलिटी हुआ है। तो जो आपका वो जो फार्म देख रहे हैं, ये जो किसान भाई देख रहे हैं स्क्रीन पे चल रही है जो आपकी वीडियो आपके फार्म की, तो ये जो है जब आपने लगाया था तो क्या सोचा था कि ये हमारे इधर होएगा या फिर रिस्क सोच के लगाया था भी होएगा नहीं होएगा देखते हैं एक बार ट्राई करके, तो ऐसा क्या मन में ख्याल था आपके?
मन के अंदर ख्याल तो यही था कि मैंने पहले पहले विचार किया, दो तीन महीने तक विचार किया कि लगाएं नहीं लगाए, लगाए नहीं लगाए।
जी।
फिर मैंने घर वालों से राय ली और सभी मान गए तो मैंने लगाया। और लगाने के बाद में जैसे गांव वालों ने तो बहुत मतलब इफेक्ट डाला कि नहीं लगाना नहीं लगाना, इसमें लॉस होगा लॉस होगा, बट घर वालों का साथ के मैंने लगा लिया।
हाँ होगा, हाँ हाँ बिल्कुल, मतलब घर वालों का सपोर्ट रहा और आपने मेहनत करी तो आज वो है वो तैयार हो गया।
आज वो तैयार है और गांव वालों को भी अभी ये मतलब ये हो गया कि हाँ हम भी लगाएंगे।
हम्म, हम्म।
तो देखो ये तो देखो नेगेटिविटी रहती है, कुछ लोगों को पता नहीं होता चंदन बनता नहीं बनता, लेकिन हम उनसे राय ले बैठते हैं। आ, हमारे इधर मैं एक बात और बता दूं, हमारे इधर दिक्कत क्या है कि हम राय उनसे लेते हैं जिनको उनके बारे में जानकारी नहीं होती।
जान सही बात है।
आप राय उनसे लो जिनके बारे में उसने लगाया हो, देखा हो। हम तो ऐसे बंदों से पूछते हैं खासकर जिन्होंने कभी देखा नहीं चंदन की शक्ल कैसी होती है, और हम उनसे राय लेके बैठते हैं और वो हमें सजेशन देते हैं, जबकि उनसे ज़्यादा तो हमें पता होता है, हम उन पर रिसर्च कर रहे होते हैं, जानकारी ले रहे होते हैं। तो इस तरह की वहम में भी ना रहे हैं किसान भाई। और अभी जो हमारे फार्म पे जो लगे हुए हैं, आपने पीछे देखा था, उससे ये अभी कितना हाइट हो चुकी, कितनी ग्रोथ रेट हमारे यहाँ पे है।
ग्रोथ रेट ये अभी इनकी लगभग बारह फीट के, बारह फीट हाइट है।
और ये एक पौधा नहीं है, आपके जब नर्सरी पे आओगे तो आपको दिखाएंगे।
सारे पौधों की हाइट लगभग बारह फीट आ रखी है।
तो अभी आप दोबारा आए हो, जो आपकी मोर्टेलिटी हुई है दस परसेंट, वो पौधे आप दोबारा लेने आए हो, तीस पौधे जो बता रहे हो कि मर गए हैं। तो जो किसान है जो खेती करना चाहते हैं, सीकर का जो आपका एरिया रहता है, तो वहाँ ये खेती किस तरीके से, मतलब अगर कोई सोचे तो वो कर सकता है बेझिझक होकर।
यस यस हाँ ज़रूर कर सकता है।
एक किसानों को ये बता दिया, आपने पानी का क्या माध्यम रखा है, पानी देने का क्या माध्यम रखा है?
पानी का माध्यम एक से डेढ़ घंटे।
एक से डेढ़ घंटे ड्रिप सिंचाई करते हो आपने, ड्रिप लगा के और उससे आप सिंचाई हुई।
रोज ड्रिप से रो, रोज। रोज एक से डेढ़ घंटे पानी।
जी
और जो दवाई है कीटनाशक वो दस दिन से पंद्रह दिन से और ऑर्गेनिक खाद।
जी। तो अभी आपको वो दिखाते हैं जो हमने पास पौधे हैं, ये लेके गए थे पहले, उसकी कंडीशन क्या है। आप जो पौधे देख रहे हैं, हमारे पौधे आपको सामने दिखाई दे रहे हैं, कितना हेल्दी पौधा है। तो आप जब लेके गए तो पौधे किस कंडीशन में थे?
मेन पूरी यही कंडीशन थी, पूरे हरे भरे थे, फूल हरे भरे थे।
हरे भरे थे। और पौधे के हाइट भी आपको देखने को मिल रही होगी। मैं रैंडमली एक पौधा उठा के दिखाता हूँ आपको। डेढ़ से दो फीट के बीच में हाइट है नॉर्मली। ब्राउन इसका स्टंप है, लाल मेहंदी साथ में लगी हुई है और पौधा एकदम है वो ग्रीन है।
यस यस
तो जो किसान है, अभी जुलाई का टाइम स्टार्ट हो गया है पौधे लगने का, तो अगर वो उस टाइम पौधे लगाते हैं तो ये पौधे जो आपको दिखाई दे रहा है लंबी दूर तक हमारे पास स्टॉक काफ़ी है पौधों का, तो वो यहाँ पे आके देखें तो उनको क्या संतुष्टि यहाँ पे मिलेगी, या फिर यहाँ से बेटर भी आपने भी चार पांच जगह घूम के फिर हमारे पास आए थे, तो क्या इससे बेटर आपको पौधे मिले कहीं?
नहीं नहीं, इससे बेहतर पौधे नहीं मिले। मैंने चार पांच जगह देखा है और यहाँ पे मुझे संतुष्टि हुई, मैंने तभी आपसे पौधे लिए थे।
जी। आप बीच में भी मेरे पास एक बार आके विजिट करके गए थे और अब की बार तीसरी बार मेरे हिसाब से आप आ रहे हो, तीसरी बार आप आ रहे हो, तो मतलब देख के पूरा सेटिस्फाई हो आप।
हाँ, बीच के अंदर एक बार तीसरी बार आया एकदम से।
तो जो किसान है farming करना चाहते हैं उनको और क्या सुझाव देना चाहोगे?
मेरा सुझाव तो यही है कि जो आप पौधे लगाओगे ना, तो मेनली मैं ये सोचता हूँ कि एल आई सी का काम है।
हम्म। हाँ,
जैसे हम महीने के पाँच हज़ार रुपये एल आई सी पे इन्वेस्ट करते हैं, तो महीने के पाँच हज़ार रुपये इनके ऊपर इन्वेस्ट करोगे तो दस गुना देंगे अपन को।
दस गुना, दस गुना से ज़्यादा देंगे ये।
दस मेनली मान लो दस गुना देंगे।
और और ये जो इन्वेस्टमेंट की बात है ये सिर्फ एक दो साल की है, एक दो साल, हाँ, तीन साल के बाद में इसकी कोई केयरिंग नहीं है, देख रेख नहीं, केवल आपने पानी देना है और कुछ नहीं देना।
एक दो साल की है, तीन साल, तीन साल की इन्वेस्ट है उसके अपने आप अपने आप चलेंगे।
और छः सात साल बाद में पानी भी है वो बंद कर देना है, वो भी ज़्यादा ज़रूरत है नहीं। अगर मौसम में थोड़ा ज़्यादा सूखापन आ जाता है तो देना है, वो एक अलग बात है। बाकी छः सात साल बाद में इसमें पानी भी हमें है वो नहीं देना है। तो कुल मिला के बात यह है किसान भाइयों, अगर आप अच्छी इनकम प्राप्त करना चाहते हो तो आप चंदन की खेती कर सकते हो, इसी के साथ में मोगनी की खेती कर सकते हो। और हमारी नर्सरी पे आगे यहाँ पे सभी वैरायटी के पौधे, फल फूल और औषधीय पौधे हमारे पास उपलब्ध हैं। अगर आपको ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आप जो हमारी वेबसाइट है W W W dot organic Haryali nursery dot in या हमारी यूट्यूब है organic Haryali nursery, Facebook Twitter account है, वहाँ पे जाके भी हमारी सारी जानकारी है वो ले सकते हैं। अगर आपने हमारे चैनल पेज को फॉलो नहीं किया, पेज को फॉलो कर ले, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें, ताकि जो प्रगतिशील किसान हैं उन तक ये जानकारी पहुँचे और उनको अच्छा पौधा है वो प्राप्त हो। हमारे यहाँ पे जो पौधा मिलेगा आपको बिल्कुल स्वस्थ मिलेगा। आप किसी भी वैरायटी का कोई भी फल फूल या किसी भी तरीके का पौधा लोगे, एकदम जैसे आपको कंडीशन दिख रही है इस कंडीशन में मिलेगा। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद।